Hi everyone, welcome to my channel enjoy life with cooking. आज हम देखेंगे आलू और गोभी की ऐसी मसालेदार सब्जी जिसे खाकर आप अपनी उंगलियां चाटते रह जाओगे। बनाना बहुत ही इसे आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ये फूल गोभी लिया है जिसे मैंने इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया है। इसे मैंने पानी में रखा है और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है। नमक को हम अच्छे से मिला लेंगे। एक कढ़ाई में मैंने अब वन टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है। इसमें हम एक प्याज स्लाइस किया हुआ ऐड करेंगे। इसे हमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। ये देखिए, ये प्याज अब गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें three tablespoon dry coconut add करेंगे। कोकोनट को भी हमें हल्का सा ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। अब हम इसमें आठ से दस लहसुन की कलियां ऐड करेंगे। इन्हें भी हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मैंने एक छोटा टमाटर कट करके ऐड किया है। इसे हम एक से दो मिनट के लिए कुक करेंगे और अब हम गैस बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को हम ठंडा होने देंगे। उसी कढ़ाई में अब हम ऐड करेंगे आलू। आलू को मैंने इस तरह से छोटा-छोटा कट कर लिया है। यहाँ पर मैंने दो छोटे आलू यूज़ किए हैं। इन्हें हमें ऑयल में फ्राई करना है। इसमें हम थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे। नमक को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे कवर करके तीन से चार मिनट के लिए कुक करेंगे। तीन से चार मिनट के बाद हम इसका कवर हटाएंगे और इसमें हम ऐड करेंगे फूल गोभी जो हमने नमक के पानी में भिगो कर रखा था। इसे हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे और फिर से हम इसे कवर करके दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। कवर हटाकर हम इसे एक बार चेक करेंगे। ये देखिए, ये आलू और गोभी ऑलमोस्ट कुक हो गए हैं। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। प्याज और ड्राई कोकोनट का मिक्सचर भी अब ठंडा हो गया है। अब हम इसे मिक्सी में बारीक करेंगे। इसमें हमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं करना है। और उसी कढ़ाई में मैंने वन टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है और इस तरह से ये मिक्सचर भी अब मिक्सी में ग्राइंड हो गया है। इसे अब हम कढ़ाई में ऐड करेंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए कुक करेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर और इसे हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अब हम दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। हमें इसे कवर करके कुक करना है। इसका कवर हम दो से तीन मिनट के बाद हटाएँगे। ये देखिए इसमें कितनी अच्छी तरह से ऑयल छूटा है और ये मसाला भी अब कुक हो गया है। एक बार हम इसे मिक्स करेंगे और अब हम इसमें आलू और गोभी जो हमने कुक करके रखा है उसे ऐड कर देंगे। एक बार इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, ये अब अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे कवर करके दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। दो से तीन मिनट के बाद हम इसका कवर हटाएँगे। एक बार इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और हरा धनिया थोड़ा सा ऐड करेंगे। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसे बिना ढके ही एक से दो मिनट के लिए कुक करेंगे। ये देखिए, ये aaloo gobhi ki subji बहुत ही अच्छी तरह से बनके तैयार हो गई है। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। रोटी और चपाती के साथ ये बहुत ही अच्छी लगती है। ये वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।